नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। आज जब बाजार खुलने वाला था तो सबसे ज्यादा ट्रैक कर रहे थे अमेरिकन मार्केट्स की पिछले सेशन की क्लोजिंग को। ढाई परसेंट के आसपास की तेजी नैस्डैक में बन गई थी, तो ये तो पता था कि आज आईटी शेयर्स का बोलबाला रहने वाला है। ऊपर से एसजीएक्स निफ्टी बता रहा था कि 90 से 100 अंकों की तेजी शुरुआती सत्र में पकड़ जाएंगे। ज्यादातर एशियाई बाजार बंद थे, निके खुला हुआ था, वहां पर भी तेजी देखने को मिल रही थी, तो भैया बुल्स चार्ज अप थे। लेकिन ये जो जोश था ये शुरुआती एक घंटे ही चला। आज की जो ओपनिंग थी वो 18,118 के लेवल की थी। आज का हाई है 18,162। ये सारा एपिसोड एक घंटे में खत्म हो गया। ऊपरी स्तरों पर फिर से आगे मुनाफा वसूली, दिन का लो लग गया अठारह लेकिन जहां पर खुले वहीं पर ही बंद होते हुए नजर आए। 18,118 के लेवल की ही क्लोजिंग है, तो बिल्कुल इनडिसीजन वाला मार्केट था। उठापटक एक नैरो रेंज पे देखने को मिल रही थी, और वो तब जब रिलायंस इंडस्ट्रीज शुक्रवार को नतीजे इनलाइन थे, आईसीआईसीआई बैंक, कोटक जैसे बैंक्स ने नतीजे अच्छे पेश किए थे, लेकिन कोई बहुत बड़ा आज मूव, डायरेक्शनल मूव नहीं मिलता हुआ नजर आया। खुले ऊपर थे जरूर, लेकिन उसके बाद एक रेंज में फंस गए। इनफैक्ट ज्यादातर ऊपरी स्तर पर बिकवाली देखने को मिली। निफ्टी की क्लोजिंग 18,118 के लेवल की है, 90 पॉइंट्स के गेन्स के साथ, लेकिन ये जो 90 पॉइंट्स के गेन है ये सिर्फ एक गैप अप है। इसके अलावा निफ्टी बैंक बयालीस हजार आठ सौ इक्कीस के लेवल पर क्लोज हुआ है, 314 अंक बढ़कर, और सेंसेक्स 319 अंकों की बढ़त के साथ हुआ है बंद। एडवांस डिक्लाइंस पिक्चर्स आपको एडवांसेस की तरफ ज्यादा दिखाएंगे। 32 शेयर्स निफ्टी के हरे निशान में और 18 शेयर्स लाल निशान में बंद हुए हैं, लेकिन जो चढ़ा उसमें आज डिफेंसिव प्ले ज्यादा दिखाई दे रहा था, जैसे कि सन फार्मा निफ्टी का टॉप गेनर बन गया, 2% के आसपास की तेजी। दूसरा था एचयूएल, जहां पर लगभग 2% की तेजी बनी। Eicher motor, UPL, Tech Mahindra जैसे स्टॉक्स में आज एक्शन तेजी की ओर था। निफ्टी लूजर्स पे एक स्टॉक जिसके नतीजे बाजार को पसंद नहीं आए वो था अल्ट्राटेक सीमेंट। आज शुरुआती सत्र में ही धड़ाम हो गया था, लेकिन कुल मिलाकर साढ़े चार परसेंट का आज, आज स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। Grasim, NTPC, Tata steel, JSW steel जैसे स्टॉक्स भी आज दबाव में रहे। सेक्टर स्पेसिफिक पहले पायदान पे तेजी वाला सेक्टर आ रहा है आईटी। जैसे मैंने कहा नैस्डैक में तेजी बनी थी तो इंडियन आईटी कैसे पीछे रह जाते कंपनियां। बहुत सारे स्टॉक्स आज चढ़ते हुए नजर आए। अक्रॉस द बोर्ड खरीदारी देखने को मिली निफ्टी आईटी में। कोफोर्ज, परसिस्टेंट सिस्टम्स पांच परसेंट से छह परसेंट उछले हैं। L and T technology services, L T I M, Tech Mahindra, Infosys, TCS जैसे कंपनियों का आज दबदबा रहा, अच्छी तेजी के साथ हुए हैं बंद। इसके अलावा एफएमसीजी दूसरा सेक्टर जहां पर तेजी बन रही थी, HUL, ITC, Nestle, UBL, McDowell जैसी कंपनियों में आधे फीसदी से लगभग दो परसेंट के आसपास के गेंस बनते हुए नजर आए। टाटा कंज्यूमर भी आज चढ़ता हुआ नजर आया। इसके अलावा बैंकिंग में कुछ स्टॉक्स चढ़े, कुछ स्टॉक्स पे दबाव देखने को मिल रहा था, लेकिन जो चढ़े उसमें था बंधन बैंक। नतीजों का ही इंपैक्ट था जो साढ़े चार परसेंट एक सिंगल ट्रेडिंग सेशन में चढ़ा है। इसके अलावा Federal Bank, Kotak Bank, SBI, Canara Bank में हरियाली देखने को मिली, लेकिन जो दबाव था उसमें भी नतीजों का इंपैक्ट टॉप था, जिसमें आरबीएल बैंक नतीजों के बाद दो परसेंट टूटा ये स्टॉक। इसके अलावा City Union Bank, Bank of India, Central Bank, PSB, IOB जैसे स्टॉक्स भी आज हल्के हो गए। ऑटो में ज्यादातर स्टॉक्स की रफ्तार तेज थी, जिसमें सोना कॉमस्टार ढाई परसेंट चढ़ा है, अशोक लेलैंड सवा दो परसेंट उछला है, Bharat Forge, Eicher Motor, Bajaj Auto जैसे स्टॉक्स में आज स्ट्रेंथ दिखाई दे रही थी। और फार्मा वैसे भी डिफेंसिव प्ले में अव्वल था आज, जिसमें Sun Pharma, Lupin, Biocon, Divi's Labs, Ipca Lab, Zydus Lab बहुत समय बाद एज अ होल सभी स्टॉक्स में एकदम से तेजी बनती हुई नजर आई। ऑयल एंड गैस प्ले भी आज हुआ, जिसमें गेल, GSPL, Gujarat gas, MGL, oil India, Petronet, HPCL जैसे स्टॉक्स आज पकड़ मजबूत करते हुए नजर आए। लेकिन गिरावट अगर ढूंढने जाओगे तो कुछ सेक्टर्स देखेंगे, उसमें प्रोमिनेंट है सीमेंट। अल्ट्राटेक के नतीजों ने मूड खराब किया और श्री सीमेंट ज्यादा टूट गया। श्री सीमेंट साढ़े पांच परसेंट टूटा है। इसके अलावा अल्ट्राटेक सीमेंट खुद लगभग साढ़े चार परसेंट टूटा है। Dalmia Bharat, Ambuja cement, Ramco cement, ACC जैसे स्टॉक्स भी आज दबाव में दिखाई दे रहे थे। और एक और तबका था मेटल्स, जिसमें आज प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही थी APL Apollo, Hindustan zinc, Tata steel, JSW steel, Welspun Corp और वेदांता जैसे स्टॉक्स में। एफएनओ गेनर्स जहां पर बड़े सौदे होते हैं उसमें आज सबसे तेज था टॉरेंट पावर, सात परसेंट के करीब उछला है। इसके अलावा Coforge, Persistent Systems, Can Fin Homes और बंधन बैंक साढ़े चार परसेंट से छह परसेंट की चढ़ाई चढ़ गए। एफएनओ लूजर्स में सीमेंट ज्यादा टूटा है, जिसमें श्री सीमेंट, अल्ट्राटेक, दालमिया भारत जैसी कंपनियां, इंडिया सीमेंट जैसी कंपनियों में आज दबाव देखने को मिला। और एक स्टॉक अतुल लिमिटेड जो आज लगभग चार परसेंट के आसपास का गोता लगा गया। ऐसे ही मिड कैप गेनर्स में सूची बहुत लंबी हो गई है इस खड़े बाजार में भी, जिसमें कोई भी डायरेक्शन नहीं नजर आ रही है। कुछ चुनिंदा स्टॉक्स एकदम से चलते हैं और आज नंबर आया स्पोर्ट किंग का, उन्नीस परसेंट उछल गया। इसके अलावा लॉयड स्टील लगभग नौ परसेंट उछला है। डिलीवरी का स्टॉक आज साढ़े छह परसेंट उछला है। आर के फोर्जिंग्स, टाटा इलेक्सी साढ़े चार परसेंट से छह परसेंट उछले हैं। Share India, Chennai petro, Supriya life एकदम से उछलते हुए नजर आए। रेस्ट्रो ब्रांड्स और अजंता फार्मा में भी तीन परसेंट के आसपास के रिटर्न बैठे। मिड कैप लूजर्स में आज एक एक्सीडेंट था, वो था येस बैंक। देखो क्वार्टर थ्री में मुनाफा तो घटा है इक्यासी परसेंट के आसपास, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि बॉम्बे हाईकोर्ट का फैसला बैंक के अगेंस्ट आ गया, निवेशकों के फेवर में आ गया और जो बैंक 8,415 करोड़ रुपए के additional tier one bonds write off करना चाहता था, बॉम्बे हाईकोर्ट ने उस पर रोक लगा दी और ये सेंटिमेंट डैमेज कर गया स्टॉक के लिए। आज आठ परसेंट स्टॉक पे गिरावट देखने को मिली। इन्फी बीम सात परसेंट ज्यादा टूटा है। Saregama, Apar industries, Meghmani Organics, JSW energy जैसे स्टॉक्स आज छह परसेंट से सात परसेंट करेक्ट हुए हैं। अब आगे क्या होगा? देखिए, इस हफ्ते इंपॉर्टेंट ट्रिगर आएगा अमेरिका से, जब क्वार्टर फोर जीडीपी का पहला अनुमान रिलीज होगा। साथ ही साथ बाजार में अभी अपने मार्केट्स में देखें तो बुल्स और बियर्स के बीच में तगड़ी लड़ाई हो रही है। वो ऑप्शंस डेटा भी दिखाई दे रहा है कि बाजार एक दायरे में फंस गया है और बड़ी पोजीशंस कोई बनाने के लिए तैयार है नहीं। इस हफ्ते जो एक्सपायरी होनी है वो मंथली एक्सपायरी होनी है, जनवरी सीरीज की एक्सपायरी होनी है, लेकिन वो एक्सपायरी गुरुवार के बजाय बुधवार को होगी, क्योंकि गुरुवार को बाजार बंद रहेंगे छब्बीस जनवरी को। बुधवार को जब ये एक्सपायरी होगी तो अभी तक का डेटा क्या बता रहा है? अभी तक का डेटा ये बता रहा है कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है 18,000 और रेजिस्टेंस लेवल है 18,250। ऑप्शंस डेटा पे भी ये नजर आता है, जहां पर 18,000, 18,100 के पुट राइटर्स बहुत एक्टिव हैं और वहीं पर अगर ऊपर देखोगे तो 18,100, 18,200 के कॉल राइटर्स बहुत एक्टिव हैं। तो रेंज किसी भी साइड ब्रेक नहीं हो रही है। अभी ऐसे ही लग रहा है कि दायरे में ही फंसेंगे। देखते हैं ये सीमित दायरा कब तक टिकाऊ रहता है, लेकिन एटलीस्ट कुछ दिन टिल एक्सपायरी हो सकता है कि कंटिन्यू होता हुआ नजर और बजट के आसपास एक तरफ तो ये रेंज जरूर टूटेगी। नतीजे जो इंपॉर्टेंट ट्रैक होंगे कल वो है मारुति, पिडिलाइट, कोलगेट, ग्रैन्यूज जैसी कंपनी अपने नतीजे पोस्ट करेंगे। इसके अलावा H D F C A M C, Indus Star, S B I card, TVS motor, McDowell भी अपने नतीजे कल पोस्ट करेगी। इंडेक्स बिल्कुल मैनेज होगा और साथ ही साथ अनसर्टेन माहौल रहेगा। अभी फिलहाल एक रेंज बाउंड मूवमेंट की इंडिकेशन ज्यादा है।